पुर्व विधायक मंजीत सिंग तक मंच संचालन और आयोजन की मुख्य भूमिका में लेकिन इसी कारिक्रम के मंच पर सीम नितीश कुमार के सामने उनकी सरकार के मंत्री के बयान के खिलाफ विवादत तर्टपणी की गई मामला शुक्षा मंत्री चंद्रशेखर यादव से जुड़ा है जिनके बयान को निर्दलिय विधान पार्शवद महेश्वर सिंग ने कहा कि रामचरित मानस को बयान करने की मांग करने वाले हिजुडे हैं जिनने रामचरित मानस पर ग्यान नहीं है रामचरित मानस बताता है कि शुत्रिय धर्म क्या है माता पिता भाई भाई का संबंद कैसा हो गुरु शिश पती पतनी का संबंद कैसा हो सिखाता है ये ग्रंथ संसकार सिखाता है बड़ बोलापन नहीं सिखाता है इसके खिलाफ बोलने वाले लोग अनपड गमार हैं हम लोग जात पात करने वाले नहीं है नहीं तो राम शबरी के बेर नहीं खाते धन का भाव हुआ तो महराणा ने भामसाह से मदद ली वीर कुवर सिंग्नी सेनापती मुसल्मान थी आप सुनिए विधान पार्शद महेश्वर सिंग्ने क्या कुछ कहा है अब तो इतना होने लगा है कि राम शबरी द्रमानस को पाइन करने की माँ यहीं जड़ा लोग है जिनको राम शबरी द्रमानस के बारे में ग्यान नहीं है उपड़ा नहीं है राम शबरी द्रमानस क्या बताता है छट्रिय द्रम क्या है माता और पिता से समंध कैसा हो भाई भाई का समंध कैसा हो गुरू और सिस का समंध कैसा हो पती और पत्नी का समंध कैसा हो हमें संसकार सिखाता है हमें बड़ बोला ही नहीं सिखाता है तैसे जो राँचर इस मानच पर बोलने वाले लोग है और बड़ गवार है तो उनको इसकी सदार मिली चाहिए सवाव साथियों हम आपसे कहना चाहते हैं कि हम सब को साथ लेकर चलने वाले लोग हम जाटपाट करने वाले लोग नहीं है हम जाटपाट करने वाले लोग नहीं है नहीं तो भगवाराम सबरी के चूठे वैड नहीं खाते साथियों महने परतार जो लड़ाई लड़ गया थे धन की कमी हुई तो भामा सा ने धन निकाल कर दिया एप ये कुर सिंगे सिनापती मुसल्मान सिनापती थे इसलिए साथियों भगवान राम जो लड़ने गए तो ही बनवासी उनका साथ दिये हम सब को साथ लेकर चलेगे तब ही हमको सफलता मिलेगे हम आगे पुर्णे के काम करें